हेलो my dear students, कैसे हैं आप सभी। काफ़ी टाइम बाद आपके सामने आने का मौका मिला है मुझे, क्योंकि सीबीएसई ने एक ऐसी इंफॉर्मेशन अभी रिलीज़ की है आपके लिए, अगर आप क्लास नाइन्थ से ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं तो। जैसे कि आपने रिसेंट में देखा होगा, आपके जो सीनियर्स हैं ट्वेल्थ क्लास और टेंथ क्लास वाले बच्चे, उन सभी को कोविड नाइन्टीन के चलते विदाउट एनी एग्जामिनेशंस पास करने का क्राइटेरिया सीबीएसई ने दिया था। बट अब सीबीएसई इसी बात को माइंड में रखते हुए कि कहीं 2021 के एग्जामिनेशंस में भी कुछ प्रॉब्लम ना आ जाए, तो कुछ क्राइटेरिया उन्होंने फिक्स कर दिया है, और वो क्राइटेरिया जो अभी तक कहीं भी अवेलेबल नहीं है वो मैं आपको बता देता हूँ क्या क्राइटेरिया उन्होंने फिक्स किया है। सबसे बड़ी बात जो आपके लिए अब जानना ज़रूरी है, एक तो नाइन्थ से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक आपका जो सेशन है वो टू टर्म में डिवाइड कर दिया गया है, term one and term two. Term one और टर्म टू में डिवाइड करने का मतलब क्या होता है कि आपका जो सिलेबस है उसको भी टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया है, फिफ्टी परसेंट प्लस फिफ्टी परसेंट। ये देखिए फिफ्टी परसेंट और फिफ्टी परसेंट। अब आपके माइंड में बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे होंगे कि अगर फिफ्टी परसेंट सिलेबस कंडक्ट मतलब फिक्स कर दिया सीबीएसई ने, तो एग्जामिनेशंस को कंडक्ट करने का पैटर्न क्या रहने वाला है। तो एग्जामिनेशंस के लिए भी सीबीएसई ने अपना जो ब्लूप्रिंट तैयार किया है वो हमारी सोच से काफ़ी अलग है। इन्होंने क्या डिसाइड किया है, आपके एग्जामिनेशंस अब होंगे नवंबर दिसंबर में, यानी इन्होंने चार से आठ हफ्ते, फोर टू एट वीक, चार से आठ हफ्ते का टाइम जो है ले लिया है। वो इसी पर्पज़ के लिए कि अगर आपके एग्जामिनेशंस कंडक्ट करवाने हैं स्कूल में होते हैं, पहली बात तो ये मान के चलिए एग्जामिनेशंस आपके स्कूल में होंगे, मींस जो बोर्ड पहले क्राइटेरिया फॉलो करता था कि आपको डिफरेंट स्कूल में जाना होता था, वैसे ही आपकी बार भी करना होगा। वहाँ पर सुप्रिंटेंडेंट होंगे जो सीबीएसई के द्वारा अपॉइंट किए गए होंगे, जो एग्जामिनेशंस यानी इन्विजिलेशन की ड्यूटी देने के लिए टीचर्स होते हैं वो भी सीबीएसई उनको अपॉइंट करके भेजेगी। ये बात क्लियर हो गई। दूसरी बात, वो आपका पेपर होगा 90 मिनट का। अब 90 मिनट में वैसे तो इन्होंने ये बोला है कि अगर आपका वो पेपर होता है 90 मिनट का तो उसमें आपको ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सारे क्वेश्चंस आ जाते हैं अगर आप किसी दूसरे स्कूल में पेपर देने जाते हैं तो। बट फिर आपके माइंड में क्वेश्चन आता है कि अगर बाई चांस ऐसा हो गया सीबीएसई को उस टाइम फिर से वही प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी जो इस साल हुई है कोविड नाइन्टीन के बढ़ते केसेस के चलते, तो उन्होंने दूसरा ऑप्शन भी दे दिया है, वो है 90 मार्क्स का पेपर, बट वो पेपर होगा आपका ऑनलाइन, और वो पेपर फिर सिर्फ और सिर्फ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस का होगा, यानी आपको उसमें सब्जेक्टिव क्वेश्चंस नहीं करने होंगे, ओनली MCQs। जैसे एक OMR sheet होती है, वैसे तो उन्होंने ये भी प्लान आउट किया था कि OMR sheet वहाँ पर आपकी होगी, लेकिन यहाँ अगर स्कूल के थ्रू होता है तो वो क्या जाने कैसी ऐप के थ्रू वो बोलेंगे कि आप कंडक्ट करवाइए, हो सकता है उस टाइम तक सीबीएसई को ना कोई नई ऐप लेकर आ जाए। और उसमें OMR sheet आपने मे बी अभी तक कोई ऐसा एग्जामिनेशन फेस किया है नहीं, सर्कल लगाने होते हैं, कंप्यूटराइज वो चेक हो जाती है, it won't take too much time.
ये तो था अगर आपका फर्स्ट टर्म का एग्जाम ऐसे कंडक्ट होता है। फिर सेकंड आता है आपका टर्म टू का एग्जामिनेशंस। अब टर्म टू के एग्जामिनेशंस के लिए आपको क्या करना होगा, मार्च और अप्रैल दो महीने फिर से फिक्स कर दिए सीबीएसई ने कि ये पेपर आपके होंगे इन टू मंथ के बीच में, वही फोर टू एट वीक का टाइम होगा। और स्कूल उस टाइम सिचुएशन देख लेगा कैसे हालात हैं, आपकी जो गवर्नमेंट है स्टेट गवर्नमेंट वो देखेगी कैसी कंडीशंस हैं, एग्जामिनेशंस कंडक्ट करवाने पॉसिबल है या नहीं। लेकिन ये पेपर आपका टू आवर्स का होगा, टू आवर्स में आपको मिलने वाले हैं, फिर से ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सारे क्वेश्चंस मिक्सअप होंगे और ये पेपर भी आपका सेंटर पे होगा। इन केस वही वही जो सिचुएशन वहाँ पहले थी, अगर यहाँ पर ऐसी सिचुएशन आ जाती है आपका पेपर उस सेंटर पे नहीं पॉसिबल हो सकता ड्यू टू कोविड केसेस, तो उस केस में क्या होगा, ये पेपर आपको ऑनलाइन देना होगा, लेकिन वो भी फिर आपको MCQs वाला 90 मिनट का पेपर कन्वर्ट कर दिया जाएगा, टू टू आवर्स का पेपर ही नहीं होगा। अब और बात सुनिए, जो एक और इन्होंने अल्टरनेटिव पहले से ही माइंड में रख लिया है। सपोज पहला पेपर आपका टर्म वन के पेपर आपके स्कूल में होते हैं, मींस आप बोर्ड के एग्जामिनेशंस के सेंटर पे जाते हैं, वहाँ आपने पेपर दिए, बट सेकंड पेपर में मीन्स सेकंड टर्म में आपकी जो पेपर कंडक्ट हो नहीं पाए ड्यू टू कोविड प्रॉब्लम्स, आपने ऑनलाइन पेपर दिए, तो उस टाइम जो वेटेज है वो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट की वेटेज नहीं होगी। जो आपके पेपर सेंटर पर हुए थे उनकी वेटेज बढ़ा दी जाएगी, जो आपने ऑनलाइन पेपर दिया होगा उसकी वेटेज कम कर दी जाएगी। वो डिपेंड करेगा उस टाइम क्या क्राइटेरिया वो फिक्स करते हैं, ऐसा उन्होंने अभी मेंशन नहीं किया। ऐसे ही अगर आपने फर्स्ट वाला ऑनलाइन दिया है क्योंकि कोविड के केसेस बढ़ गए थे, तो सेकंड वाला आपने सेंटर पे दिया है, तो जो ऑनलाइन पेपर दिया होगा उसकी वेटेज थोड़ी कम होगी, लेकिन जो आपने ऑफलाइन पेपर दिया होगा किसी दूसरे सेंटर पर जाकर उसकी वेटेज ज़्यादा हो जाएगी। इसके अलावा ये तो था पूरा का पूरा एग्जामिनेशन पैटर्न जो सीबीएसई ने फिक्स किया है। दूसरी बात आपके माइंड में आती है सिलेबस को लेकर। लास्ट ईयर आपने देखा थर्टी परसेंट सिलेबस रिड्यूस था। अब की बार वैसे तो सीबीएसई नोटिफिकेशन दे चुका है, पहले ही इन्होंने दे दिया था कि इस बार भी फ़िलहाल हम ऐसा ही फॉलो करने वाले हैं, लेकिन इसके बावजूद कुछ स्कूल्स ने और भी उनसे रिक्वेस्ट की है, तो मे बी सीबीएसई कुछ कंसीडर करेगी और जुलाई के महीने में ही आपको कंफर्म कर दिया जाएगा कि कितनी परसेंट सिलेबस को कम किया जा सकता है, चाहे वो थर्टी परसेंट है, ट्वेंटी फाइव परसेंट है, मे बी फोर्टी परसेंट है, it depends on the situation. क्योंकि इन्होंने एक चीज़ जो लास्ट टाइम देखी थी, जो प्रॉब्लम्स इनको फेस करनी पड़ी वो क्या थी, बहुत सारे स्कूल्स में ऐसी इलेक्ट्रॉनिकल डिवाइसेस हम कह सकते हैं, ऑफ ऑफ कोर्स हम बात करेंगे इंटरनेट की या मोबाइल फ़ोन्स की, क्योंकि इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स भी रहती है सभी को, हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता, तो ऑनलाइन क्लासेस कंडक्ट करवाना बहुत मुश्किल है। तो सीबीएसई ने ये भी बोला है कि आपके जो ऑनलाइन क्लासेस का सिस्टम रहेगा वो एज इट इज़ कंटिन्यू रहेगा जब तक आपकी स्टेट गवर्नमेंट ये नहीं देख लेती या एश्योर नहीं कर लेती कि सिचुएशन अब नॉर्मल हो चुकी है और आप लोग आपके स्कूल में जा सकते हैं। स्कूल एक्चुअल में तभी खुलेंगे जब स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से कोई इंफॉर्मेशन आपके पास आएगी।
ये तो था बेटे जो आप आपके सामने बच्चों मैंने जो बताया कि कैसे सीबीएसई क्राइटेरिया फॉलो करने वाली है। लेकिन जो दूसरी बात मैं आपको कहना चाहता हूँ कि मेरे चैनल पर आपको सभी जो सब्जेक्ट्स हैं क्लास इलेवन ट्वेल्थ नाइन टेंथ की इंग्लिश एसएसटी हो जाती है, इलेवन ट्वेल्थ में जितने भी ह्यूमैनिटीज़ के मैक्सिमम सब्जेक्ट्स हैं उनकी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की वीडियोस अवेलेबल हैं। नो डाउट आपको कुछ लग रहा होगा कि शायद पहले वाली वीडियोस वो एनसीईआरटी बेस्ड थी, लेकिन अब जो मैं डाटा आपको अपडेट करके दे रहा हूँ उसमें आपको और भी ज़्यादा मटेरियल मिलने वाला है, और भी ज़्यादा डेप्थ वाले क्वेश्चंस हैं और उनका जो लेवल है वो थोड़ा सा हाई भी है। आ, कुछ बच्चों को अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम रहती है तो आप इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर मुझे बता सकते हैं। जैसे आप इलेवेंथ की बात करें तो ह्यूमैनिटीज़ टीम के सब्जेक्ट में आ जाते हैं English, political science, history, geography और इसके अलावा अब मैं जो ऐड करने वाला हूँ वो है सोशलॉजी और साइकोलॉजी की ऑलरेडी अवेलेबल हैं। कुछ हद तक मैंने फिज़िकल एजुकेशन और फाइन आर्ट्स की वीडियोस भी दी हैं और ऐसे ही सेम क्लास ट्वेल्थ का भी है। और मैं फिर भी आपको यही बात कहूँगा रिगार्डिंग दिस, अगर आपको तब भी कोई डाउट रहता है आप मुझे बता सकते हैं। एक और बात बता देता हूँ कि इंटरनल असेसमेंट का भी आप देखिए क्या क्राइटेरिया है कि सपोज़ ऐसा हो जाता है कि आपके दोनों एग्जामिनेशन ही ऑनलाइन हो गए, उस टाइम इंटरनल असेसमेंट की वेटेज बहुत बढ़ जानी है। इंटरनल असेसमेंट में होगी आपकी जो प्रैक्टिकल फाइल्स होती है, कोई पोर्टफोलियो है, कोई प्रोजेक्ट है, या even assessment of listening and speaking है, उसको भी सीबीएसई कंसीडर करने वाली है। तो ये आ, मेरा मेन मोटिव क्या है आपको कि आप अपने माइंड से उस डाउट को बिल्कुल दूर करें कि सीबीएसई अब एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं करवा सकती, हो सकता है हमें भी सीबीएसई पास कर दे, ऐसा नहीं हो सकता। एक साल अनफॉर्चुनेट रहा कि बहुत बच्चों ने हार्ड वर्क किया लेकिन एग्ज़ाम्स कंडक्ट नहीं हुए। हम उनके साथ भी हैं जो बच्चे due to lack of technology या उनके पास जो ये इक्विपमेंट्स नहीं थे और वो अपनी कंटिन्यू ही कर नहीं कर पाए थे स्टडी, उनके साथ भी हमारी जो फीलिंग्स है। बट एनीवे जैसा भी हुआ वो अब निकल गया 2021 का, लेकिन 2022 के लिए आप बिल्कुल मेंटली प्रिपेयर हो जाइए। और कल मैं आपको एक और वीडियो देने वाला हूँ जिसमें ये थोड़े से टिप्स देना चाहता हूँ कि आप कैसे अपनी रूटीन को सेट कर सकते हैं टिल हाफ ईयरली एग्जामिनेशंस। अब हाफ ईयरली का तो देखिए पहले होता था अगस्त सितंबर, वो तो सिस्टम अब ख़त्म हो गया। अब सीधे आपके नवंबर दिसंबर में होने वाले हैं हाफ ईयरली एग्जामिनेशंस, यानी टर्म वन के एग्जामिनेशंस, एनुअल एग्जामिनेशंस हम कहेंगे। तो 50% आपका ये भी बता देता हूँ सिलेबस कम हो जाएगा। जो टर्म टू होगा उसका सिलेबस हम बाद में ही देखेंगे, यानी टर्म टू का टर्म वन से कोई लिंक नहीं होने वाला। तो ये इंपॉर्टेंट मैसेज था आपके लिए। So I hope so this information is very useful to you. So thank you very much for listening and watching this video. और आप मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हैं और आप डायरेक्ट भी मुझे मैसेज कीजिए, मैं आपकी हर पॉसिबल हेल्प करूंगा। Thank you very much and have very nice day. All the very best.